नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि माता भवानी के आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज रात्रि के 12 बजे से आपकी राशि में चले माँ भवानी। अब आने वाले तीन सौ पैंसठ दिनों तक आप सभी के जीवन काल में माँ भवानी का कृपा रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और आने वाले तीन सौ पैंसठ दिनों तक आपके साथ जो बड़े घटना होने वाले हैं दोस्तों, सुनकर आप बिल्कुल ही दंग रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यूं कहें तो दोस्तों आपके जीवन काल में आने वाले तीन सौ पैंसठ दिनों तक अनेक प्रकार की घटनाएं होने वाली है। लेकिन दोस्तों हम आपको आज की इस वीडियो में छह बड़े ऐसे घटनाओं के बारे में बात करने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके जीवन काल के लिए ऐतिहासिक बदलाव होगा। एक प्रकार से कहें कि आपके जीवन काल के सबसे बड़े छह सपने होंगे जो कि दोस्तों सच होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और जब इनके बारे में आप सुनेंगे तो दोस्तों आप सभी के होश उड़ जाएंगे। लेकिन दोस्तों जब इनके असलियत को आप जानेंगे तो दोस्तों आपकी आंखें नम हो जाएंगे और खुशी के आंसू झलक आएंगे और आप इन्हें रोक भी नहीं पाएंगे। क्योंकि दोस्तों कुछ बातें ऐसी है, कुछ खुशखबरी ही ऐसी है जो कि आपकी आंखों में आंसू तो ला ही देंगे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों इनके साथ ही आज के वीडियो में कुछ ऐसे विशेष बातें बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आज से आपको अपने जीवन काल में याद रखने हैं। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रहे ये बातें अगर आप भूलते जाएंगे तो दोस्तों जीवन काल में कहीं ना कहीं आपको असफलता का मुंह भी देखना पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और इन्हें शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो भी बातें बताने वाले हैं, जो सावधानी, जो खुशखबरी बताने वाले हैं और जो उपाय बताने वाले हैं दोस्तों आज से आने वाले तीन सौ पैंसठ दिनों तक आप सभी के जीवन काल में बिल्कुल ही वरदान साबित होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, माँ भवानी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन काल में बड़े बड़े चमत्कार होने वाले हैं, इनकी कल्पना आप कभी सपने में भी नहीं की थी। जी हाँ दोस्तों, और आप इन्हें सोच भी नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों ईश्वर को कोई समझ नहीं सकता कि वह कब किसको क्या दे दे। जब देते हैं तो दोस्तों बस लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं और जो जलने वाले लोग होते हैं उनके होश ही उड़ जाते हैं। और दोस्तों ऐसी ही कुछ चमत्कारिक घटनाएं अब आपके जीवन काल में होने वाले हैं, जिनसे दोस्तों आप सभी को बता दें कि आज रात्रि के 12 बजे से आपके सोचे हुए सपने पूरा करने वाले हैं। जीवन काल में जो बड़े गलती आपने किया है दोस्तों उनसे भी अब आपको अवगत होना पड़ेगा, इन्हें भी अब आपको करने से बचना होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में तमाम जानकारी ग्रहों के गोचर पर निर्मित है, जो दोस्तों आप सभी के जीवन काल से जुड़ी है। कौन कौन से बड़ी खुशखबरी मिलेगी, किन किन क्षेत्रों को लेकर आपको सावधान रहना होगा और कौन कौन से बड़े कार्य जो यह समय आपकी पूरी होकर रहेंगे, इन सभी की विस्तृत जानकारी देंगे जो कि ग्रह के गोचर पर आधारित है। तो दोस्तों इन्हें अंत तक देखना अब आपका दायित्व होगा।
उससे पहले दोस्तों, जो भी माँ भवानी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय माँ भवानी। दोस्तों माँ भवानी की आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, कभी भी दुख आपके जीवन काल में दस्तक नहीं देंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं माँ भवानी के एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी। और दोस्तों यह बातें आपको आगे चलकर बहुत ही कामयाबी में लेकर जाएंगे। तो दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों माँ भवानी का एक सच्चा भक्त अपने जीवन काल में बहुत ही निराश और हताश हो चुके थे। उन्हें अपने जीवन काल में कोई भी राह नहीं दिख रहा था कि अपने जीवन काल से आखिर आगे कैसे बढ़ें, क्यों उनके जीवन काल में इतने दुख चलते रहते हैं। और दोस्तों यह सोचकर वह अपनी माँ से प्रार्थना करने लगी कि हे माँ, हे माँ भवानी, आखिर हमारे जीवन काल में इतने दुख क्यों हैं। और दोस्तों उनके हृदय रूपी प्रार्थना से माँ भवानी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हुई और उनके समक्ष प्रकट होकर उनसे पूछा कि आखिर क्या परेशानी है। तो उनके मन में यह सवाल होता है कि हे माँ, अगर ईश्वर सच्चिदानंद है जो खुद सत चित्त और आनंद से बना है, तो संसार में इतना दुख क्यों है? क्या यहाँ सिर्फ सुख ही सुख नहीं हो सकता? यही सवाल वह माँ भवानी से पूछते हैं। माँ भवानी उन्हें कुछ कहने से पहले या समझाने के लिए नदी के उस पार जाने के लिए कहता है और उनके हाथों में नाव के एक ही पतवार को देता है और वह नाव पर बैठ जाता है। और जब वह एक ही पतवार से नाव को बढ़ाता है तो वह नाव आगे नहीं बढ़ता, बल्कि वहीं पर घूमता रहता है। तो वह पूछता है कि एक पतवार से नाव कैसे बढ़ेगी? तो माँ भवानी कहती है कि यही तो तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि जिस प्रकार एक पतवार से नाव आगे नहीं बढ़ता, उसी प्रकार जीवन में सुख और दुख जीवन के दो पतवार हैं। अगर सुख ही सुख हो तो जीवन का नाव आगे नहीं बढ़ता, दोनों बारी बारी से चलानी पड़ती है, तभी किनारे पहुंचोगी, क्योंकि मन में दुख से तादाद में बैठा लेते हैं, इसलिए आपकी पीड़ा बहुत ही मालूम होती है। वहीं मन फिर सुख की खोज करता है, बिना यह समझे कि सुख दुख का ही एक रूप है। सुख हो या दुख, दोनों एक समान से देखें, ये दोनों लहरें हैं, आती है और जाती है, आप आनंद में रहेंगे। यह बात सुनकर उनके भक्त को जीवन का ज्ञान हो गया और वह खुशी से झूम उठे। तो दोस्तों माँ भवानी की यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, सच्चा लगा हो, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय माँ भवानी। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आज रात्रि के 12 बजे से आने वाले तीन पैंसठ दिनों तक मां भवानी आपके राशि पर जाने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको कौन-कौन से बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, कौन-कौन से बड़े विशेष बातों को आपको यह समय ध्यान रखना होगा, आपके लव लाइफ, स्वास्थ्य, करियर और धन की स्थिति कैसे रहेगी, इन सभी की महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो के मध्य मध्य में ऐसी विशेष बातें हैं जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। तो दोस्तों बात करते हैं।
दोस्तों, सामाजिक तथा धार्मिक गतिविधियों में आपका निस्वार्थ योगदान आपकी उचित पहचान बनाएगा। गृह गोचर बहुत ही अनुकूल है। आपकी कोई आर्थिक योजना भलीभूति हो सकती है। अधिकतर काम सुचारू रूप से बनते जाएंगे। मन में सुकून और शांति रहेगी। किसी विशेष कार्य को पूरा करने के लिए चल रहे आपके प्रयासों को आज कामयाबी मिल सकती है। सामाजिक दायरा बढ़ेगा तथा कई प्रकार की गतिविधियों में व्यस्तता भी रहेगी। घर की सुख सुविधाओं संबंधित खरीदारी परिवारजनों के साथ सुखनामा समय व्यतीत होगा। किसी भावी लक्ष्य के प्रति संभव है आपके प्रयासों में भी गति आएगी। साथ ही पिछले कुछ गलतियों से सीखकर अपनी कार्यप्रणाली में सुधार लाना कामयाबी देगा। कोई शुभ समाचार मिलने से आप अपने अंदर आत्मविश्वास और नई ऊर्जा महसूस करेंगे। दोस्तों, आप कुछ स्पेशल कार्य करने जा रहे हैं तो पहले तो आलोचना होगी, पर बाद में लोग आपके पक्ष में भी आएंगे। इसलिए लोगों की परवाह न करके अपने कार्यों पर ही ध्यान केंद्रित रखें। अपनी योग्यता पर ही विश्वास रखें। दूसरों से सहयोग की आस रखना बेकार है। अपने व्यक्तित्व और व्यवहार को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आप कुछ नियम बनाएंगे। साथ ही अपनी व्यस्तम दिनचर्या में से कुछ समय सुकून और मौज मस्ती के लिए भी निकाल लेंगे। रिश्तेदारों तथा मित्रों के साथ वार्तालाप अथवा मेल मिलाप से कई समस्याओं का हल भी निकलेगा। आज आप शारीरिक रूप से अत्यधिक ऊर्जावान और सक्रिय महसूस करेंगे। अपने किसी भी कार्य में अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन लेना आपको निश्चित ही सफलता देगा। किसी समाज सेवा संस्था के प्रति आपका विशेष सहयोग रहेगा। आपकी समाज में भी पहचान बढ़ेंगे। अब अपनी कार्य प्रणाली में बेहतरीन सुधार लाएंगे। किसी विशेष कार्य के प्रति आपकी मेहनत कामयाब होगी। किसी विशिष्ट व्यक्ति मुलाकात भी हो सकती है। सुकून पाने के लिए आध्यात्मिक गतिविधियों में भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें।
दोस्तों, इस समय व्यवसाय संबंधी पार्टियों के साथ संपर्क बढ़ाएं। समय अनुकूल है। व्यवसाय में वर्तमान कार्य भी सुचारू रूप से चलते रहेंगे। दोस्तों, व्यवसाय संबंधी आगामी कार्यों की योजना बनाने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। साहित्य तथा कला से जुड़े व्यवसाय में बेहतरीन सफलता मिलेगी। मेहनत तथा परिश्रम का पूरा लाभ मिलेगा। दोस्तों, व्यवसायिक गतिविधियों में सुधार आएगा। विरोधियों की गतिविधियों को नजरअंदाज ना करें। इस समय व्यवसाय संबंधी कोई भी रिस्क लेना फायदेमंद रहेगा। नौकरी में कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी आपके ऊपर आ सकती है। प्रमोशन मिलने का योग भी बन रहे हैं।
दोस्तों, अब बिजनेस में चल रही परेशानियों से राहत मिलेगी। आपके आर्थिक दृष्टि से समय बहुत ही अनुकूल है, कई संभावना सामने आएगी। व्यापार तथा कामकाज में कुछ ठोस व महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे जो कि बिल्कुल सही साबित होंगे। इस समय नौकरी अथवा कामकाज को लेकर चल रही परेशानी से राहत मिलेगी। दोस्तों, भगवान की कृपा से आपके अच्छे कर्म प्रदान होने के कारण आपके नसीब के दरवाजे चारों तरफ से खोल दिए गए हैं। अब व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे, कोई भी कार्य करेंगे तो अवश्य आप उन्नति और चमत्कारी हासिल करेंगे। इसलिए दोस्तों, प्रयास रहें, आपको कोई नहीं बिगाड़ सकता है। सिर्फ अपने ऊपर हिम्मत और विश्वास रखें, आप निश्चय ही कार्य करने में उन्नति और चमत्कारी हासिल करेंगे। दोस्तों, धार्मिक और सामाजिक कामों में आपका रुझान बढ़ेगा, इससे मानसिक और आत्मिक सुकून मिलेगा। चुनौतियों से जीतने की आपकी विशेष कोशिश रहेगी, इसमें आप सफल भी रहेंगे। पारिवारिक रिश्तों की विवादों को दूर करने के लिए की गई कोशिशों में सफलता मिलेगी। दोस्तों, आपके वहीं लव लाइफ की बात करें तो घर में आपसी सामंजस्य का कुछ अभाव महसूस होगा। प्रेमी प्रेमिका दोनों एक दूसरे की भावना और परिस्थितियों को समझेंगे। दाम्पत्य जीवन में चल रही गलतफहमियां दूर होगी। बच्चों की तरफ से भी कुछ सुखद समाचार मिल सकता है। घर परिवार तथा मित्रों के साथ सुखनामा समय व्यतीत होगा। बड़े बुजुर्गों का भी आशीर्वाद व स्नेह घर परिवार पर बना रहेगा। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो आपके स्वास्थ्य ठीक रहेगा। स्वास्थ्य से संबंधित किसी भी प्रकार की लापरवाही न करें। अपनी नियमित जांच अवश्य करवाएं। मौसम के बदलाव संबंधी परेशानी से अपना बचाव रखें। दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आप आकस्मिक धन प्राप्ति करना चाहते हैं तो दोस्तों शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के मंदिर में झाड़ू दान करें और कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और आशीर्वाद देती है। इसके बाद अशोक की जड़ को गंगा जल से पवित्र करें और फिर उसे धन स्थान पर रख दें। ऐसा करने से आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा और आपके घर में धन की वृद्धि होगी।
दोस्तों, माँ भवानी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ भवानी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।